Hello friends, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sahosoft Solutions पर और आप देख रहे हैं React 18 का फुल ट्यूटोरियल सीरीज। आज के हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं एसपीए के बारे में, यानी कि सिंगल पेज एप्लीकेशन क्या होता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि आप React JS सीखने की बात कर रहे हैं, आप लोग React JS सीखने वाले हैं, तो React JS जो है वो सिंगल पेज एप्लीकेशन है, यानी कि React JS में केवल एक ही HTML का पेज होगा। तो क्या होता है सिंगल पेज एप्लीकेशन, क्यों इसको जानना बहुत बहुत ज़्यादा जरूरी है। सिंगल पेज एप्लीकेशन का यानी कि SPA का क्या इंपॉर्टेंस है, क्यों सिंगल पेज एप्लीकेशन इतना पॉपुलर है, इसका एडवांटेज क्या है और इसका डिसएडवांटेज क्या है। जैसे कि हम आपको स्टार्टिंग से बताते आ रहे हैं कि हर चीज़ का एडवांटेज और डिसएडवांटेज होता है, तो आज हम लोग सिंगल पेज एप्लीकेशन के बारे में भी देखेंगे कि इसका एडवांटेज क्या होता है और इसका डिसएडवांटेज क्या होता है। ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है, इसको आप लोग केयरफुली देखिए और वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, तो आपको समझ में आ जाएगा कि रिएक्ट जो है वो सिंगल पेज एप्लीकेशन है तो क्यों है। सिंगल पेज एप्लीकेशन के अलावा और कौन से टेक्निक्स को फुलफिल करके एप्लीकेशन डेवलप किया जाता है, वो सब भी हम लोग आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं। हम लोग कंप्लीट एसपीए के बारे में देखने वाले हैं, तो बने रहिए आप लोग हमारे इस वीडियो के साथ। और अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल की आइकन को भी दबाना ना भूलें, क्योंकि अगर आप लोग प्रेस करके रखिएगा बेल का आइकन तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन हमारे वीडियो का मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम ये समझते हैं कि जो आज के डेट में जो वेब एप्लीकेशन डेवलपमेंट हो रहे हैं तो उसको हम टू अप्रोचेज में कैटेगराइज कर सकते हैं। जो अभी मैंने बताया कि कितने टाइप में हम कैटेगराइज कर सकते हैं, तो टू अप्रोचेज होते हैं इसके, जैसे कि मल्टी पेज एप्लीकेशन, या तो आप मल्टी पेज एप्लीकेशन बनाएंगे जिसे एमपीए बोलते हैं, या फिर आप सिंगल पेज एप्लीकेशन बनाएंगे जिसे हम एसपीए बोलते हैं। ठीक है, तो देखिए कुछ भी समझने से पहले अगर मैं आपको डायरेक्टली सिंगल पेज एप्लीकेशन समझाता हूं तो आपको वो सारे चीज़ें, उस सारे सिचुएशन केसेस को आप समझ नहीं पाएंगे जो एक्चुअल में हमें ये प्रोवाइड करता है। इसलिए हम सबसे पहले मल्टी पेज एप्लीकेशन को समझेंगे। मल्टी पेज एप्लीकेशन क्या होता है, उसके बेनिफिट क्या है, उसके डिसएडवांटेज क्या है। तब इसके बाद हम सिंगल पेज समझेंगे, तब आपको सारा पिक्चर क्लियर हो जाएगा कि मल्टी पेज में ये था, सिंगल पेज में हमें ये बेनिफिट मिल रहा है। ठीक है, इन सारे चीज़ों को अच्छे से इसमें वीडियो में हमने डिस्क्राइब किया है, इसको आप अच्छे से समझिए। सबसे पहले हम मल्टी पेज एप्लीकेशन के बारे में समझेंगे कि मल्टी पेज एप्लीकेशन होता क्या है एक्चुअली। देखिए, जो भी आप एप्लीकेशन डेवलप करते हैं, ट्रेडिशनल वेब एप्लीकेशंस जो होते हैं अदर टेक्नोलॉजी में हम डेवलप करते हैं, तो एक मल्टी पेज एप्लीकेशन वहाँ पर हम डेवलप करते हैं। ठीक है, इसमें होता है क्या है कि बहुत सारे पेजेज बनते हैं। ठीक है, आप किसी पेज को रिक्वेस्ट करते हैं तो इंटायर पेज, जो पूरा पेज होता है आ, उसको रिलोड करेगा, रिफ्रेश करेगा। ठीक है, जब भी आप यूजर किसी भी आपके वेब पेज के एप्लीकेशन एप्लीकेशन के वेब पेज से इंटरेक्ट करेगा। सोचिए आप किसी लिंक पर क्लिक करते हैं, आप मतलब कि यूजर किसी पेज को रिक्वेस्ट कर रहा है तो क्या होगा, कोई रिक्वेस्ट सर्वर के पास जाएगा, सर्वर उसके लिए एच टी एम एल जनरेट करेगा, उसके लिए पेज जनरेट करेगा, उसके बाद वो क्लाइंट को भेजेगा, क्लाइंट क्या करेगा उसको ब्राउजर पर दिखाएगा। तो इसमें क्या होता है, बहुत सारा टाइम लग जाता है, क्योंकि यहाँ पर पेजेज होते हैं और पेजेज को रेंडर करने के लिए हमें सर्वर पर एग्जीक्यूट करा कर लाकर यहाँ पर ब्राउजर पर दिखाना होता है, तो इसमें टाइम लगता है। एवरी रिक्वेस्ट पर ये प्रोसेस चलता है। ठीक है, ये ट्रेडिशनल वेब एप्लीकेशन की जो बात मैं कर रहा हूँ, जैसे आप लोग डॉट नेट, पी एच पी या फिर जावा में डेवलप करते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे पेजेज बनते हैं कि कंटेक्ट अस पेज हो गया, स्टूडेंट डिटेल्स पेज हो गया, मतलब कि एक एप्लीकेशन में हंड्रेड्स ऑफ पेजेज या मल्टीपल बहुत सारे पेजेज हम बना देते हैं। तो ये हो गया मल्टी पेज एप्लीकेशन। इसमें ये डिमेरिट होता है कि जब भी आप उस पर रिक्वेस्ट करेंगे, मान लीजिए कोई डेटा के लिए रिक्वेस्ट आपने किया, तो पूरे पेज को रेंडर करेगा, रिलोड करेगा, रिफ्रेश करेगा, क्योंकि वो सर्वर से रिक्वेस्ट लेकर आएगा, फिर आपके ब्राउजर पर दिखाएगा, तो इसमें ज़्यादा टाइम लगता है। हालांकि इसके लिए भी एजेक्स का प्रोसेस है, आप यूज़ करते हैं, लेकिन जब हम इस एजेक्स इसमें यूज़ करते हैं तो जो हमारा कोड होता है मोर डिफिकल्ट और कॉम्प्लेक्स हो जाता है, तो इजीली हम एजेक्स को यूज नहीं कर पाते। करते भी हैं तो हमारा काम तो करता है कि आ, सारे पेज को रेंडर नहीं करने देता, लेकिन कोड जो होगा वो कॉम्प्लेक्स और डिफिकल्ट हो जाता है। इसके बाद हम ये समझते हैं कि इसके बेनिफिट्स क्या-क्या हैं मल्टी पेज एप्लीकेशन के। मल्टी पेज एप्लीकेशन के बेनिफिट्स भी हैं, जैसे कि ये एसईओ फ्रेंडली होता है। एसईओ का मतलब क्या होता है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। ठीक है, इसमें इसलिए एसईओ फ्रेंडली होता है क्योंकि इसमें सारे पेजेस जो बनते हैं इसके सारे पाथ स्टैटिक बन जाते हैं कि आ, आपका ये डॉट कॉम स्लैश ये पेज, इस तरीके से सारे पेजेस बनते हैं, बहुत सारे पेजेस बनाते हैं हम। ठीक है, और पेज पर पेज आपका वही रहता है और सारे पेज का जो हम बिल्ड करके डालते हैं अपने वर्चुअल डायरेक्टरी पर, वीडी पर, तो सारे पेजेस का उस तरीके से मैप बना हुआ रहता है कि कौन सा पेज किस फोल्डर के अंदर कैसे उसका पाथ हम सेट करके रखते हैं। ठीक है, तो ये क्या करता है कि रैंकिंग करने में जब गूगल आपके किसी भी मेटा डाटा के कीवर्ड पर रैंक करता है किसी भी पेज को, तो रैंकिंग के लिए उसको प्रॉपर पाथ मिल जाता है, क्योंकि जो क्योंकि स्टैटिक पाथ टाइप का हो जाता है ये। ठीक है, तो उसको एसईओ करने में, ऑप्टिमाइज करने में आसानी हो जाता है। और बहुत सारे पेजेज बनाते हैं और हर पेज पर आप मेटा टैग्स लिख सकते हैं इजीली। ये ब्यूटी है मल्टी पेज एप्लीकेशन का, क्योंकि बहुत सारे पेजेज बनेंगे, हर पेज पर आप अपना क्या करेंगे कि मेटा टैग लिख सकते हैं। उन कीवर्ड पर आ, जो भी सर्च इंजन होता है कीवर्ड पर टारगेट करता है और उस पर रैंकिंग सेट करता है कि आपका पेज किस रैंक पर आएगा, तो ये एसईओ फ्रेंडली हो जाता है। उसके बाद होता है कि जो एमपीए होता है, जो मल्टी पेज एप्लीकेशन जो होता है कि आप कोई भी नया कंटेंट डेवलप करते हैं या फिर उसको आप रिप्लेस कर देते हैं डायरेक्टली पेज पर जाकर। मल्टी पेज एप्लीकेशन में कहने का मतलब ये है कि कोई भी कंटेंट आप बनाते हैं तो उसके लिए एक नया पेज बना दीजिए या पुराने पेज पर ही जाकर उसको रिप्लेस कर दीजिए। सारे फैसिलिटी इजीली हम कर लेते हैं इसमें। मल्टी पेज एप्लीकेशन में बहुत सारे इन्फॉर्मेशन, बहुत सारे फीचर्स एक ही पेज पर हम रख लेते हैं, क्योंकि वो तो पेज होता है, आप उस पेज को रिक्वेस्ट करेंगे तो पूरा का पूरा पेज आकर लोड होगा। ठीक है, यही सिंगल पेज एप्लीकेशन में क्या हो जाता है कि वहाँ पर कंपोनेंट बेस्ड हो जाते हैं, तो उसमें बहुत सारे फीचर्स को एक ही पेज पर हम नहीं दिखा पाते हैं क्योंकि उसमें लोडिंग में ज़्यादा टाइम लेने लगता है। ठीक है, तो इस पर्सपेक्टिव से भी आपका बेनिफिट देता है मल्टी पेज एप्लीकेशन। जब आप इस तरीके के एप्लीकेशन डेवलप करते हैं जहाँ पर बहुत सारे इन्फॉर्मेशन एक ही पेज पर हमें दिखाना होता है, तो हम क्या करते हैं कि हम डिसाइड कर लेते हैं मल्टी पेज एप्लीकेशन डेवलप करने के लिए। ठीक है, उसके बाद आप गूगल एनालिटिक्स की बात करें, गूगल एनालिटिक्स में भी अगर मल्टी पेज एप्लीकेशन आपने डेवलप किया है तो बहुत सारा इन्फॉर्मेशन आप गूगल एनालिटिक्स से ले सकते हैं कि आपके वेबसाइट पर कौन सा पेज चल रहा है, नहीं चल रहा है, कितने विजिट्स आ रहे हैं, कौन से पेज पर कितना विजिट्स आ रहा है। ये सारे इन्फॉर्मेशन इजीली आप गेदर कर सकते हैं, जबकि सिंगल पेज एप्लीकेशन में उतने सारे जो इन्फॉर्मेशन होते हैं पेज वाइज आप गेट करने में आ, सक्षम नहीं हो पाते हैं। कहने का मतलब कि इसमें सिंगल पेज एप्लीकेशन में कि हम इस तरीके की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कितने विजिट किए। जब यहाँ पर बात आती है पेज वाइज, क्योंकि यहाँ पर तो पेज होता ही नहीं है सिंगल पेज एप्लीकेशन में, तो उस तरीके से गूगल एनालिटिक्स में उस तरीके का इन्फॉर्मेशन नहीं ले पाएंगे कि कौन से पेज पर कितने विजिटर्स आए, कौन से पेज में क्या दिक्कतें आ रही हैं, कौन सा पेज लोड नहीं हो रहा है, किसका पाथ गलत है। ये सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन एम पी ए में बहुत ईजिली मिल जाता है जब गूगल एनालिटिक्स करते हैं। तो अब गूगल एनालिटिक्स क्या है, आ, आपको हो सकता है कंफ्यूज कर रहा हो, तो आप एक कहीं से गूगल से या कहीं से पढ़ सकते हैं गूगल एनालिटिक्स क्या है। अगर आप लोग को ज़्यादा दिक्कत होगा तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, इस पर भी मैं आपके लिए एक अच्छा सा वीडियो लेकर आ जाऊंगा जो आपको मैं समझा दूंगा गूगल, गूगल एनालिटिक्स होता क्या है। ठीक है, उसके बाद ये क्या करता है कि विजुअल मैप प्रोवाइड कर देता है, मतलब यूजर को कि आप कौन कौन से, क्योंकि यहाँ पर सारे पेजेज हैं, पेज को आप मैप के थ्रू कौन से पेज कहाँ पर है, किस फोल्डर के अंदर है, इस तरीके से आप इसमें प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे कि ड्रॉबैक क्या है मल्टी पेज एप्लीकेशन का। देखिए ड्रॉबैक, सबसे पहला ड्रॉबैक है जो मेन ड्रॉबैक है वो है slow speed and performance. Multi page application हमेशा लोड होने में टाइम लेता है, क्योंकि जैसे मैंने आप लोगों को थोड़ा देर पहले बताया कि ये क्या होता है कि लोड करने के लिए ब्राउजर पर जैसे रिक्वेस्ट आता है तो पूरे इंटायर पेज को रेंडर करता है। तो इससे क्या होता है कि इंटायर एप्लीकेशन, इंटायर पेज को जब रिलोड करता है तो उसमें जितने भी रिसोर्सेज होते हैं सबको डाउनलोड करेगा। हर रिसोर्स को डाउनलोड करके फिर एक्टिवेट करेगा, फिर आपके ब्राउजर पर दिखाएगा। जितने भी H T M L, C S S script से जो भी इंटरेक्शंस किए जाते हैं, हर चीज़ एक बार जैसे ही रेंडर करेगा तो हर चीज़ एक बार फिर से उसको डॉम क्रिएट करके आपके ब्राउजर पर दिखाएगा, तो ये टाइम लेता है। वहीं पर सिंगल पेज एप्लीकेशन में क्या होता है कि वो इतना टाइम नहीं ले पाता क्योंकि वहाँ पर पेज रिफ्रेश होते ही नहीं, आपके कंपोनेंट रिप्लेस हो जाते हैं। ये सारी चीज़ें मैं आगे आपको बताऊंगा कि सिंगल पेज एप्लीकेशन में क्या होता है। उसके बाद मोर टाइम फॉर डेवलपमेंट, जब डेवलपमेंट की बात आती है तो इसमें ज़्यादा टाइम लगता है compare to S P A. M P A takes longer to develop. इसमें क्या आता है, डेवलपर को दोनों सिनेरियो से सोचना होता है कि बैकएंड में भी बहुत ही स्क्रैच लेवल से डेवलप करना पड़ता है कोड, और फ्रंट एंड पर भी स्क्रैच लेवल से डेवलप करना पड़ता है, तो दोनों सिनेरियो को लेकर चलना पड़ता है, तो इसमें ज़्यादा टाइम लग जाता है जब भी आप मल्टी पेज एप्लीकेशन डेवलप करने की बात करते हैं। उसके बाद आता है कि मेंटेनेंस एंड अपडेट्स। अब मेंटेन जो किया जाता है एप्लीकेशन को, जब मान लीजिए कि आपका एप्लीकेशन बन के रेडी हो गया, उसको मेंटेन भी करना होता है, कुछ अपडेट आता है तो अपडेट करना होता है, तो इस केस में भी ड्रॉबैक प्रोवाइड करते हैं मल्टी पेज एप्लीकेशन, इसका भी ये ड्रॉबैक है। अगर सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से बात करें तो वहाँ पर भी आपको हर पेज पर सिक्योरिटी का जो कोड होता है सिक्योर करने के लिए लगाना पड़ता है, क्योंकि सारे पेज अलग-अलग पाथ से जनरेट होके आते हैं, अलग-अलग पाथ होते हैं, तो हर पेज पर आपको चेक करना पड़ेगा कि कौन सा सेशन कहाँ पर है, कैसे है, किस तरीके से आ रहा है, सिक्योर बनाना पड़ेगा हर पेज को मेंटेन करने के लिए। वहीं पर सिंगल पेज एप्लीकेशन में आप डेटा एंड पॉइंट्स पर आप सिक्योर कर देते हैं तो सारा डेटा पर ही आपका चेक हो जाता है कि जो डेटा आ रहा है किसके लिए ऑथराइज है, ऑथेंटिकेटेड है या नहीं है। इन सारी चीज़ों को सिंगल पेज में इजीली हैंडल कर लिया जाता है। लेकिन वहीं पर जब मल्टी पेज एप्लीकेशन बनाते हैं तो हर पेज पर आपको उस चीज़ को चेक करना पड़ेगा कि इस पेज के लिए जो यूजर आया है वो ऑथेंटिकेटेड है कि नहीं, कितना ऑथराइजेशन है, ये सारी चीज़ें बहुत सारे ध्यान में रखना पड़ता है मल्टी पेज एप्लीकेशन में। और यहाँ पर front end and back end development are tightly coupled. Front end और बैक एंड जो डेवलपमेंट होता है, कोई भी एप्लीकेशन हम डेवलप करते हैं तो उसमें फ्रंट एंड होता है जो यूआई डेवलप करते हैं जिसमें कि यूजर इंटरेक्शन होता है, और एक बैक एंड होता है जहाँ पर हम डेटाबेस बनाते हैं, डेटा को स्टोर करके रखते हैं, तो बैक एंड होता है। तो दोनों टाइटली कपल्ड होते हैं यहाँ पर मल्टी पेज एप्लीकेशन में। अब हम बात करेंगे कि सिंगल पेज एप्लीकेशन क्या है। तो जब भी आ, हम ट्रेडिशनल वेब एप्लीकेशन की बात करते हैं, जहाँ पर हम एमपीए की बात करें, तो वहाँ पर हर रिक्वेस्ट पर क्या होता है कि हर रिक्वेस्ट सर्वर के पास जाता है, वहाँ से रिस्पॉन्स आता है, तो सारे पूरे पेज को रिलोड करता है, तो इसमें ज़्यादा टाइम लग जाता है। वहीं पर जब एसपीए में क्या होता है कि फास्टर होता है ट्रेडिशनल वेब एप्लीकेशन के से अगर हम कंपेयर करें, क्योंकि जो इसका जितना भी लॉजिक होता है डायरेक्टली ब्राउजर पर जाकर एग्जीक्यूट होता है। यहाँ पर इन वही पार्ट अपडेट किया जाता है जो हमें दिखाना होता है। मान लीजिए किसी कंपोनेंट के लिए हमें किसी लिंक पर हमने क्लिक किया तो केवल वही कंपोनेंट आकर लोड हो जाएगा। क्यों? मतलब कि हम वही डेटा दिखा देते हैं जिस डेटा की रिक्वायर्ड होती है। इंटायर पेज को हम रिफ्रेश नहीं करते, तो इसलिए क्या होता है कि ये फास्ट हो जाता है सिंगल पेज एप्लीकेशन। जब हम डेवलप करेंगे इसी सीरीज में आगे एप्लीकेशन सिंगल पेज एप्लीकेशन ही होंगे, तब आपको वहाँ पर समझ में आएगा कि यहाँ पर पेजेज ज़्यादा नहीं बनेंगे, यहाँ पर कंपोनेंट्स बनते हैं। ठीक है, यहाँ पर सिंगल पेज एक ही पेज होगा, उसी पेज पर सारे कंपोनेंट लोड कराए जाएंगे। और, और एमपीए में क्या होता है कि मल्टीपल पेजेज बनते हैं, तो यहाँ पर सिंगल पेज में मल्टीपल कंपोनेंट्स बनेंगे। जहाँ पर पेज की बात आएगी वहाँ पर यहाँ पर कंपोनेंट बनेगा, उसी कंपोनेंट को हम रिप्लेस करते हैं, हटाते हैं, दूसरा कंपोनेंट लोड कर देते हैं, पेज रिफ्रेश भी नहीं होता और आपका डेटा शो हो जाता है। तो ये फास्ट काम करता है। अगर देखिए यहीं पर मैं मैप की तरह आप थ्रू आपको अगर समझाऊं तो ये क्या है कि ट्रेडिशनल पेज लाइफ साइकिल। अगर आप यहाँ से रिक्वेस्ट जाता है तो सर्वर क्या करेगा, उसको एच टी एम एल जनरेट करके आपको भेज देगा क्लाइंट के पास। फिर अगर आप आपने कुछ भी रिक्वेस्ट भेजा, कुछ डेटा अपडेट किया या फिर किसी भी तरीके का इंफॉर्मेशन गेट करने के लिए आपने रिक्वेस्ट भेजा, फिर अगेन वो रिक्वेस्ट जाएगा सर्वर के पास, फिर यहाँ से एच टी एम एल जाएगा और पूरे पेज को फिर से रिलोड कर देगा। तो इसमें क्या होता है कि टाइम लगता है। Every request refresh the page, her request पे पर पेज को रिफ्रेश करता है ट्रेडिशनल पेज लाइफ साइकिल में। ठीक है, वहीं पर आप सिंगल पेज की बात करेंगे तो क्या होगा, एक बार रिक्वेस्ट गया वो एच टी एम एल आपको दे दिया, अगली बार आप एजेक्स से आप कॉल करेंगे, एजेक्स से कॉल जाएगा वो जेसन फॉर्मेट में आपको दे देगा, पेज रिफ्रेश नहीं होगा कभी भी, पार्शियली अंदर के जो डेटा दिखाना होता है वही उतना डेटा रिफ्रेश होगा, बाकी इंटायर पेज एप्लीकेशन, इंटायर जो पेज होता है एज it is रहेगा, केवल उतना ही पार्ट रिफ्रेश होगा जितना कि डेटा आया हुआ है। ठीक है, तो ये क्या होता है कि फास्ट हो जाता है। हालांकि आप ट्रेडिशनल एप्लीकेशंस में भी एजेक्स कॉल कर लेते हैं, लेकिन वहाँ पर आपको उसे कोड करने के लिए कॉम्प्लेक्स कोड हो जाता है, डिफिकल्ट हो जाता है, इसलिए उतना प्रेफरेबल नहीं होता है। उसके बाद हम बात करेंगे कि advantage of single page applications, क्या क्या एडवांटेज है सिंगल पेज एप्लीकेशंस के। तो ये फास्ट एंड रिस्पॉन्सिव होता है। सिंगल पेज एप्लीकेशन क्या करता है कि बहुत ही फास्ट होता है, किसी भी एप्लीकेशन के स्पीड को इम्प्रूव कर देता है। इसमें मतलब कि सिंगल पेज एप्लीकेशन में इंटायर पेज को अपडेट नहीं किया जाता है, केवल रिक्वायर्ड कंटेंट को अपडेट कर दिया जाता है, जिससे क्या होता है कि वेबसाइट का जो स्पीड हो जाता है वो इम्प्रूव हो जाता है। मोस्ट ऑफ रिसोर्स जो होते हैं H T M L, C S S, script, आप अब एप्लीकेशन में जब लोड होता है तो एक बार में ही जाकर लोड हो जाता है। उसके बाद जो डेटा हम रिक्वायर्ड होता है दिखाना होता है, किसी लिंक पर क्लिक करना है, तो वही पार्ट आकर रिप्लेस हो जाता है, बाकी सब कुछ एज it is वैसे कि वैसे ही रहता है। बार बार हम एक ही चीज़ को सारे रिसोर्स को डाउनलोड करके अब ब्राउजर पर नहीं दिखा रहे होते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि स्पीड बहुत ज़्यादा इम्प्रूव इम्प्रूव हो जाता है और किसी भी वेब एप्लीकेशन के लिए स्पीड बहुत ही मायने रखता है।
गूगल रिसर्च में भी यही बताया गया है कि अगर कोई भी एप्लीकेशन टू हंड्रेड मिली सेकेंड भी लेता है तो आप, आपके बिजनेस के लिए हाईली इम्पैक्टेड है। ठीक है, कहने का मतलब कि अगर आपका एप्लीकेशन लोड होने में या पेज को रिफ्रेश करने में ज़्यादा टाइम लेता है तो यूजर फ्रेंडली नहीं है, यूजर उस पर ज़्यादा नहीं आएंगे। तो किसी भी वेब एप्लीकेशन के लिए बहुत ही मायने रखता है, की पॉइंट है उसको फास्ट करना और रिस्पॉन्सिव करना। तो ये दोनों चीज़ें देता है आपका सिंगल पेज एप्लीकेशन। जब हम एप्लीकेशन डेवलप करेंगे आगे इस सीरीज में तो आपको वहाँ पर दिखेगा कि आपका एप्लीकेशन बहुत ही फास्ट चल रहा है। ठीक है, सिंगल पेज में क्या होता है कि कैशिंग का कैपेबिलिटीज होता है। इसमें होता क्या है कि जो भी हम रिक्वेस्ट भेजते हैं तो जो उधर से डेटा आता है हमारा सर्वर से, तो हम स्टोर कर देते हैं यूजर के ब्राउजर में एज ए कैशिंग। और दूसरी बार क्या होता है कि हम कोई भी काम करना होता है तो उस कैशे से हम उस डेटा को मेंटेन कर लेते हैं। इससे क्या होता है कि अगर यूजर का कनेक्टिविटी अगर पुअर भी है, स्पीड कम भी है, तो लोकल जो, अ, कैसे हमने मेंटेन कर रखा उससे हम डेटा को मेंटेन करते रहते हैं। इससे क्या होता है कि हमारा एप्लीकेशन यहाँ पर भी फास्ट हो जाता है, इंप्रूव हो जाता है स्पीड। यहाँ पर आपको कैशिंग करते टाइम ये भी ध्यान रखना होता है कौन सा चीज़ हम कैसे में रखें, कौन सा चीज़ नहीं रखें, कब कैसे के डेटा को टर्मिनेट कर दें ताकि उस सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से, आ, कुछ दिक्कतें ना आए। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम अच्छे से समझाएंगे किस सिनेरियो में और कैसे इसको मेंटेन किया जाता है। इसके बाद डिबगिंग विद क्रोम, जब भी आप डिबग करने की कोशिश करते हैं सिंगल पेज एप्लीकेशन को, डिबगिंग इजी हो जाता है क्योंकि इसमें क्या होता है कि क्रोम के लिए कुछ ऐसे टूल्स प्रोवाइड किए जाते हैं, जैसे कि एंगुलर जेएस के लिए भी है, रिएक्ट डेवलपर टूल्स है रिएक्ट के लिए। ये क्या होता है कि अपना डिबगिंग टूल होता है जो कि डायरेक्टली क्रोम ब्राउजर में आपको ऐड कर दिया जाता है, जो इससे क्या कर होता है कि डिबगिंग बहुत ही हम इजीली करते हैं रेदर देन एमपीए के, बहुत ही ईजी हो जाता है इसमें। ठीक है, एप्लीकेशन रिस्पॉन्सिव होता है, यूआई जो भी हमारा होता है उसमें कोई कुछ भी फ्लिकर नहीं आता पेज पर, बहुत ही अच्छे से हमारा काम करता है सिंगल पेज एप्लीकेशन में। डायनेमिक डेटा लोड हम करते हैं सर्वर साइड के एपीआई को यूज करके। ठीक है, जैसे कि REST API, web services, JSON format में जो भी हमें डेटा मिलता है उसको हम डायनेमिक लोड कर लेते हैं। उसके बाद कोई भी डेटा हमें ट्रांसफ़र करना होता है सर्वर पर, वो भी ईजिली हो जाता है। क्लाइंट साइड, हम क्लाइंट साइड से डेटा को भेज देते हैं, बहुत ही फास्ट होता है। ये सारे इसके एडवांटेज हैं, लेकिन एडवांटेज होते हुए भी इसके भी कुछ डिसएडवांटेज हैं जिसे हमें समझना होगा। ठीक है, जैसे कि एसईओ ऑप्टिमाइजेशन, जितना SEO friendly multi page MPA होते हैं उतना आपका single page application SEO friendly नहीं होते। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ लोगों का ओपिनियन होता है कि SPA provide poor SEO optimization, this is because single page apps operate on JavaScript and download data on request from the client side. तो यहाँ पर कहने का मतलब कि जो भी आप पेज आपका एक बार लोड हो गया, ठीक है, उसके बाद किसी डेटा पर आप रिक्वेस्ट, किसी लिंक पर क्लिक करते हैं, कंपोनेंट डायनेमिकली आकर वहाँ पर लोड हो जाता है। तो इससे प्रॉपर पाथ नहीं होता, जो, जो कि एक एसईओ के लिए सही नहीं होता। ठीक है, हर रिक्वेस्ट पर एक आ, नया कंटेंट आकर लोड होता है तो वहाँ पर पेज रिफ्रेश भी नहीं होता, डेटा चेंज हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें क्या होता है कि एक सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के लिए अच्छा नहीं होता, उसको ट्रैक नहीं कर पाता। कहने का मतलब यहाँ पर कि किसी भी पेज के लिए यूनिक एड्रेस यूआरएल नहीं, यूआरएल एड्रेस नहीं बनता। यहाँ पर डायनेमिकली यूआरएल चेंज होता है। यहाँ पर कोई भी, मान लीजिए आपने कोई पेज आपने की हुआ है, उस पर आपने कोई भी कंपोनेंट लोड कर रहे हैं तो उस कंपोनेंट का यूनिक यूआरएल एड्रेस नहीं बन पाता, क्योंकि ये डायनेमिकली चेंज होते रहता है। क्योंकि जो भी चीज़ें हैं, पेज तो आपका एक ही है, वहाँ पर डेटा मेंटेन करने के लिए आप कंपोनेंट लोड कराते हैं, तो इसलिए यूनिक एड्रेस ना मिलने के चलते एसईओ फ्रेंडली नहीं हो पाता। हालांकि गूगल ने कुछ नया स्कीम भी लॉन्च किया है जिससे कि आप सिंगल पेज एप्लीकेशन को भी इजीली फ्रेंडली बना सकते हैं, ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। उसके मतलब कि गूगल अब क्या करेगा कि डायनेमिक पेजेज को भी इंडेक्स करेगा, बट इसके लिए डेवलपर को ये मेक श्योर होना होगा कि उनके जावास्क्रिप्ट फाइल भी इंडेक्सेड है कि नहीं है गूगल पर। इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर आप कर सकते हैं। उसके बाद अब हमें समझना है कि browser history, SPA does not save visitor jumps between states, मतलब कि ब्राउजर हिस्ट्री को मेंटेन नहीं करता। This means that when user click the back button they won't back, मतलब कि जब यूजर बैक बटन पर क्लिक करता है तो बैक बटन पर नहीं जाता जा पाता। मतलब कि जैसे ही बैक बटन पर क्लिक करते हैं तो ब्राउजर क्या करता है कि यूजर को प्रीवियस पेज पर ले जाता है, प्रीवियस स्टेट पर नहीं ले जाता। मतलब कुछ डेटा चेंज हुआ तो उस डेटा के जो अभी डेटा चेंज हुआ, पहले कुछ और डेटा था, जो आपके पेज का स्टेट चेंज हुआ है उस स्टेट को प्रीवियस स्टेट पर नहीं ले पाएगा। बैक बटन क्लिक करेंगे तो प्रीवियस जो यूआरएल जनरेट होगा, प्रीवियस जो पेज होगा उस पर लेकर चला जाएगा। हालांकि इसको भी सॉल्व करने के लिए एच टी एम एल फाइव में ए पी आई है, उसको आप यूज करके अपने एस पी एप्लीकेशन में जावास्क्रिप्ट के थ्रू इसको मेंटेन कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद हम सिक्योरिटी इशूज हैं इसमें, कहने सिंगल पेज एप्लीकेशंस जो हैं, मतलब क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग अटैक्स के लिए अगर क्या होता है कि हैकर क्या कहते हैं, एस एक्स जिसको हम बोलते हैं क्रॉस साइट का स्क्रिप्टिंग, उसको यूज करके क्लाइंट साइड स्क्रिप्ट में क्या करते हैं, इंजेक्ट कर लेते हैं अपनी वेब एप्लीकेशन में। जिसे इंजेक्ट करने का मतलब कि आपके वेब पेज के थ्रू आपके एप्लीकेशन को हैक किया जा सकता है। लेकिन इसके भी सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से आप सोचेंगे तो इसको भी अच्छे से अगर आप डेवलपर उसको मेंटेन करके चलता है तो ये भी पॉसिबल नहीं है, उसके भी प्रोविज़न है, आप उसको हैंडल कर सकते हैं। एक दूसरा ये भी होता है कि जो भी सेंसिटिव डेटा होता है इसको ध्यान रखना होता है डेवलपर को कि कौन सा सेंसिटिव डेटा है, कौन से यूजर के ब्राउजर पर रखना है, कौन से यूजर के ब्राउजर पर दिखाना है, किस तरीके से दिखाना है, इन सारे चीज़ों को ध्यान में रख के काम करना होता है। नहीं तो क्या होता है कि ये सब कुछ क्लाइंट साइड वर्क होता है, क्लाइंट साइड होता है वर्क होता है, मतलब कि सब कुछ सारा कंट्रोल ब्राउजर पर चला जाता है। तो अगर उस तरीके का डेटा भी चला गया तो वहाँ पर वहाँ से उसको हैक किया जा सकता है, उसके सिक्योरिटी को ब्रीच किया जा सकता है। ठीक है, तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखा जाता है क्योंकि जो भी फंक्शनल चीज़ें होते हैं सर्वर से पर नहीं हो पाते, जाकर ब्राउजर पर होते हैं। इन सारी चीज़ों को माइंड में रखकर डेवलप किए जाते हैं। अगला चीज़ ये है कि जब भी आप एप्लीकेशन जब डेवलप करने जाते हैं तो आपको ये ध्यान में रखना होगा कि कहाँ पर हमें सिंगल पेज एप्लीकेशन डेवलप करना चाहिए, कहाँ पर इसको यूज करना चाहिए, कहाँ पर नहीं यूज करना चाहिए। इसके लिए आपको कुछ की पॉइंट्स है उसको ध्यान में रखना होगा। जैसे कि आपको पता है कि जो सिंगल पेज एप्लीकेशन होते हैं एसईओ फ्रेंडली नहीं होते, SEO optimization, search engine optimization के लिए फ्रेंडली नहीं होते, क्योंकि यहाँ पर डायनेमिक यूआरएल बनते हैं, कोई भी यूआर यूनिक यूआरएल नहीं बन पाता है, ये भी आपको माइंड में रखना होगा। इसमें थोड़ा सिक्योरिटी को लेकर भी थोड़ा सा प्रॉब्लम है क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग के चलते। उसके बाद थोड़ा सा जावा स्क्रिप्ट का जो मेमोरी लीक होता है, इसके चलते आपका एप्लीकेशन थोड़ा सा स्लो हो सकता है लिटिल बिट, ये भी थोड़ा सा रीजन है। उसके बाद आप सिंगल पेज एप्लीकेशन वहाँ पर परफेक्टली फिट होता है जहाँ पर आप डायनेमिक प्लेटफॉर्म डेवलप करने जा रहे हैं, जहाँ पर डाटा वॉल्यूम्स कम है, ठीक है। उसके बाद आप कोई भी एप्लीकेशन फास्ट चलाना चाहते हैं, इन सारी चीज़ों के लिए सिंगल पेज एप्लीकेशन बहुत ही अच्छा काम करता है, लेकिन एसईओ के चलते थोड़ा सा ये डिमेरिट है इसके अंदर। उसके बाद आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि आपके बिजनेस के लिए कौन सा एमपीए की तरफ जाना है या फिर सिंगल पेज एप्लीकेशन के अंदर तरफ जाना है। दोनों का हमने बेनिफिट और दोनों का ड्रॉबैक भी हमने समझाया, ठीक है। इस चीज़ पर आपको फोकस करके आपको ध्यान में रखना होगा कि क्या चीज़ हमें करना चाहिए। उसके बाद हम कुछ ऐसे चीज़ें देखते हैं कि आ, कुछ ऐसे कंपनीज जो कि अपना जो प्रोडक्ट है सिंगल पेज एप्लीकेशन में डेवलप करते हैं, ठीक है। जैसे कि फेसबुक है, जीमेल है, जीरा है, लिंक्डइन है, नेटफ्लिक्स है, इसके अलावा पेपाल है, ये सारे ट्विटर, यूट्यूब, ये सारे सिंगल पेज एप्लीकेशंस हैं, ठीक है। ये अपने एप्लीकेशन जो बने हुए हैं सिंगल पेज एप्लीकेशन में, कंपनियां अपने से प्रोडक्ट सिंगल पेज एप्लीकेशन में डेवलप करने का। अब सोचिए इतने बड़े बड़े नेम हैं और जो सिंगल पेज में बने हुए हैं, जैसे ट्विटर हो गया, यूट्यूब हो गया, तो क्योंकि इसी के चलते सिंगल पेज एप्लीकेशन के चलते ही एप्लीकेशन इतने फास्ट चलते हैं। ट्विटर को आप देखिए या यूट्यूब को देखिए, कम कनेक्टिविटी पे भी हमारा वीडियो प्ले हो जाता है। जीमेल को देखिए, फेसबुक को देखिए, कम कनेक्टिविटी पे भी हमारा पूरा पेज लोड होने लगता है, सब कुछ दिखने लगता है। मतलब कि नेटफ्लिक्स हो गया, ये सारे सिंगल पेज एप्लीकेशंस हैं। तो इसको भी आप माइंड में रख के आप सोच सकते हैं कि आपको अपना एप्लीकेशन किस फ्रेमवर्क में किस तरीके से डेवलप करना है। तो ये सारी चीज़ें हैं आपका हम सिंगल पेज एप्लीकेशन को लेकर। आई थिंक आपको बहुत ही अच्छे से क्लैरिटी आया होगा कि एमपीए क्या होता है, एसपीए क्या होता है। अब आप इसका आंसर बहुत ही अच्छे से आप दे पाएंगे किसी को भी। सो समराइज करके मैं आपको समझाऊं तो एमपीए में क्या होता है, बहुत सारे पेज बनते हैं और सिंगल पेज एप्लीकेशन में क्या होता है, एक ही पेज होता है, बाकी सारे कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी आपके माइंड में कोई कन्फ्यूजन हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए, हम आपके कन्फ्यूजन को दूर करेंगे। अगर आपका कोई सजेशन हो तो भी आप दे सकते हैं। तो चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।